चैनल को बिल्कुल सेट करो इस सेटिंग से, इस माध्यम से वीडियो डालो, 100% व्यूज आएगा। मेहनत करो, लाखों रुपए अर्निंग करोगे। मेरी अर्निंग देखना चाहते हो थोड़ा बहुत तो ये आप देख ले। अगर आप एक यूट्यूबर हो या यूट्यूब चैनल अभी आपने ओपन किया है या ओपन करने वाले हो या खोल चुके हो और आपकी वीडियो पे Views नहीं आता है, आपने यूट्यूब चैनल से अर्निंग करना स्टार्ट नहीं किया है, पैसे नहीं कमा पा रहे हो, आपके 1000 सब्सक्राइबर पूरे नहीं हुए हैं, आपके 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है, तो वो इस कारण नहीं हुआ है जो कि मैंने थंबनेल में लिखा है। जी दोस्तों, 7 से 8 यूट्यूब की सेटिंग होती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपने वो सेटिंग सही तरीके से यूट्यूब चैनल पे नहीं किया है तो आपके Views नहीं आएंगे। जब आपके Views नहीं आएंगे तो आपके सब्सक्राइबर नहीं आएंगे। आप जो भी वीडियो डालोगे वो सर्च में नहीं जाएगा, यूट्यूब उसको प्रमोट नहीं करेगा, लोगों तक नहीं पहुंचाएगा। और जब लोगों तक आपके वीडियो नहीं पहुंचेंगे ना आपके सब्सक्राइबर कंप्लीट होंगे 1000 का और ना आपको वॉच टाइम मिलेगा 4000 का। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, जो 7 से 8 जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो सभी यूट्यूबर को करना चाहिए जब यूट्यूब चैनल खोले। देखिए फ्रेंड्स, मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं जो सर मैंने यूट्यूब चैनल खोला है लेकिन मुझे Views नहीं आते हैं, मेरे वॉच टाइम नहीं है। उन्होंने चैनल खोलना तो सीख लिया, ईमेल आईडी से चैनल खोल लिया, लेकिन वो 8 से 10 या 7 से 8 जो सेटिंग है इंपॉर्टेंट वो वो नहीं करते हैं, उनको पता ही नहीं तो करेंगे क्या। तो आज की इस वीडियो में जान लीजिए। देखिए इससे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि मेरा ये चैनल देख लो जो कि Bn Tech के नाम से है, 66 के प्लस सब्सक्राइबर है। और भाई एक चैनल और है, ये भी देख लो जो कि अर्निंग गली के नाम से है, इसमें भी 2700, इसे मैंने जस्ट ओपन किया है। दोनों चैनल मोनेटाइज है, दोनों चैनल से अर्निंग हो रही है और Views भी ओवरऑल ठीक ठाक जा रही है। तो पैसा मैं दोनों चैनल से कमा रहा हूं। तो इसी के बेस में मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। मेरा नाम है BN Jha, let's be started. जो ये 8 से 10 सेटिंग आप कैसे करोगे प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। आप भी एक यूट्यूबर हो, चैनल आपने ओपन किया है या फिर ओपन करने वाले हो, तो इस वीडियो को पूरा देख लेना, स्किप कर करके मत देखना। एक भी स्टेप मिस कर जाओगे ना दोस्तों तो बहुत ही लॉस होगा, कोई फायदा नहीं होगा यूट्यूब चैनल ओपन करने से। देखिए आपने यूट्यूब चैनल ओपन कर लिया, वीडियो भी डाल रहे हो, मेहनत भी कर रहे हो, और जब आपकी अर्निंग ना हो तो फायदा क्या है, टाइम वेस्ट है। उसके बाद कॉन्फिडेंस आपका चला जाएगा और फिर आप चैनल पे आओगे भी नहीं। तो भैया सबसे पहले लर्न कर लो फिर अर्न कर लो, ठीक है, यही बात है, विदाउट लर्निंग नथिंग अर्निंग। तो देखिए 8 से 10 इंपॉर्टेंट सेटिंग है, वो जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक यूट्यूबर के लिए। अगर आप यूट्यूब से पैसा कमाना आए हो तो, और यूट्यूब पे बहुत पैसा है, आप यूट्यूब से पैसे कमा सकते हो, ये आप मन में बैठा लो, ठीक है। तो चलिए अभी मैं आपको सारी सेटिंग यहां पर दिखा देता हूं।
जैसे
कि मान लीजिए यूट्यूब है, यूट्यूब चैनल ये आपका यहाँ पर ही खुला हुआ है, आपने ओपन किया हुआ है, कोई बात नहीं, आपने यूट्यूब चैनल खोल लिया है, मैं मानता हूं। उसके बाद बात रही सेटिंग की, जो सेटिंग कैसे करेंगे, तो सेटिंग करने के लिए आपको जाना पड़ेगा किस पे, क्रोम पे, ठीक है। देखिए मैं एक बार ये खोल देता हूँ। मान लीजिए ये यूट्यूब मैंने यहाँ पे ओपन किया, ये, ये यहाँ पर आपका इस तरीके से यूट्यूब चैनल खुला हुआ है। देखिए एक बार मैं इस पर टैप करता हूँ तो ये आपका मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल चैनल है, your channel पर मैं एक बार क्लिक करता हूँ, ये कोई एक एग्जाम्पल चैनल है। आपने इस तरीके से जो है यूट्यूब चैनल ओपन किया हुआ है, ये आपका चैनल ओपन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप यहाँ इससे वीडियो क्रिएट करके वीडियो अपलोड कर सकते हो, वीडियो डाल सकते हो। लेकिन वीडियो डालने का फायदा क्या, जब अर्निंग ना हो, Views ना आए, सब्सक्राइबर पूरे ना हो, तो फ़ायदा नहीं है। तो चलिए यहाँ पर जो है सेटिंग कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है वो जान लेते हैं। इंपॉर्टेंट सेटिंग जाने के लिए आपको चलना पड़ेगा पहले क्रोम पे, ठीक है। क्रोम पे आना पड़ेगा, गूगल क्रोम आपको यहाँ पर खोलना है। और भाई गूगल क्रोम खोलने के बाद यहाँ पर प्लस का आइकन पे क्लिक करिए, आपके पास जो भी है, और यहाँ पर मैं जो टाइप कर रहा हूँ वही आपको टाइप करना है। स्टूडियो, देखिए ये टाइप करना है studio dot YouTube dot com. क्या टाइप करना है देखिए यहाँ पर आप एक बार देख लो फिर से, studio dot YouTube dot com, ठीक है, जिसे बोलते हैं यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो, जो यूट्यूब का क्रिएटर है उनका स्टूडियो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये टाइप करना है और यहाँ पर एंटर करना है। जब हम इस पर एंटर करेंगे तो देखिए इस तरीके से जो है आपका स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम यहाँ पर खुलेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से जो है स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम खुल जाएगा। और अगर इफ नहीं खुलता है तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे जाना है, एज डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। कोई घबराने की बात नहीं है। आपका अगर यूट्यूब का लोगो आता है तो आप जाइएगा थ्री डॉट पे और डेस्कटॉप साइट देखिए मेरा ओपन है, आप ओपन कर लेना तो यहीं पे आ जाओगे, ठीक है। उसके बाद आपको वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो आएगा, आपको कंटिन्यू पे यहाँ पर टैप कर देना है। दोस्तों समझने वाली बात यही है, जो हमने चैनल तो बना लेते हैं लेकिन हमें व्यूज नहीं आता है, सब्सक्राइबर नहीं आते, बाद में हम चैनल छोड़ करके चले जाते हैं, यूट्यूब पे कभी आते भी नहीं है। और जो अपॉर्चुनिटी होती है अर्निंग की हजारों लाखों में, वो मिस कर देते हैं घर बैठे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारा ये चैनल है, बिल्कुल नया चैनल देख सकते हो आपकी, कोई भी सब्सक्राइबर नहीं है, करंट सब्सक्राइबर जीरो है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब ये मैंने आप लोगों को बताने के लिए ये चैनल ओपन किया था। अब देखिए गाइस यहाँ पर सेटिंग करना है। सेटिंग के लिए आपको सबसे पहले एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे कि आप यूट्यूब पे जाते हो देख सकते हो, तो यूट्यूब पे ये होता है आपका, यहाँ पर लोगो है, इस तरीके से लोगो आप लगा सकते हो और यहाँ पर बैनर लगा सकते हो, ये देख रहे हो। तो ये सब जो है ना, ये सब जो है बैनर का, लोगो का, फ्रेंड्स, ये सब आप यूट्यूब चैनल जब क्रिएट करते हो तभी कर सकते हो और बाद में भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन होता है। देखिए यूट्यूब चैनल आपको अगर बिल्कुल नहीं आता है बनाना, भाई कैसे बनाए, तो कमेंट्स कर देना, एक मैं चैनल बना करके दिखा दूंगा। लेकिन अभी हम जानेंगे सेटिंग की, जो कौन कौन सी सेटिंग इंपॉर्टेंट है यूट्यूब पे चैनल बनने के बाद जो करनी चाहिए। तो देखिए सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे का ऑप्शन, जब यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो पे आओगे और नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पर दिखेगा, आइकन दिखेगा सेटिंग का, ठीक है। भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर आप लोगों के लिए आने वाली है, जो भी यूट्यूब क्रिएटर है उनके लिए स्पेशली, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, उसे भी ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सेटिंग के ऑप्शन पर हम टैप करेंगे। सेटिंग के ऑप्शन पर टैप करने के बाद आपका आएगा जनरल सेटिंग, पहला आएगा जनरल सेटिंग और यहाँ पर आएगा channel setting. तो देखिए जनरल सेटिंग में कुछ नहीं है। जनरल सेटिंग में जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक ये आएगा डिफॉल्ट यूनिट्स, तो आपको पैसे किस में देखना है, यूएस डॉलर में देखना है, रुपीज में देखना है, तो ये चेंजिंग है, ये मैं आपको अभी बाद में बता दूंगा, ठीक है। चैनल पर हम पहले जाएंगे, चैनल पर हम चले जाएंगे, चैनल पर हम यहाँ पर टैप करेंगे और चैनल पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर है एक एडवांस इन्फॉर्मेशन, एक है फीचर एलिजिबिलिटी। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सेटिंग कोई नहीं करता है, सेटिंग करना बहुत जरूरी है। तो देखिए फीचर एलिजिबिलिटी पे मैं सबसे पहले टैप करता हूं। जब यहां पर हम टैप करेंगे तो यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो कि you can manage your access to more features here, intermediate and advance feature.
Required additional verification which help us keep up the YouTube community safe for everyone. तो इस तरीके से यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है जो कि आप देख सकते हो। अब यहाँ पर लिखा है पहले स्टैंडर्ड फीचर्स क्या है, upload video, create playlist and collaborate for new video. तो ये इनेबल है, इसको आपको नहीं छेड़ना। लेकिन अगर ये दूसरा है वीडियो ओवर 50 मिनट्स, 15 मिनट से अगर आप ज़्यादा वीडियो बनाते हो। उसके बाद कस्टम थंबनेल, कस्टम थंबनेल क्या होता है, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख लो Bn Tech पर ये मेरा आप बैनर, जब आप कोई YouTube channel खोलते हो, स्क्रॉल करते हो, तो वहाँ पर आपको पोस्टर जो दिखता है ना इस तरीके से, देखो मेरे चैनल पे ये जो पोस्टर आपको दिख रहा है, जो इस चैनल पे आप आए हो पोस्टर देख के, उसको बोलते हैं थंबनेल। वो होता है कस्टम थंबनेल। एक होता है जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो उसी में से कोई एक थंबनेल सेलेक्ट कर लो, ठीक है, वो अच्छा नहीं होता है। और एक होता है जो आप अपना थंबनेल बना करके वो लगा सकते हो अलग से, तो अलग से तभी लगाओगे जब ये इनेबल होगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको इनेबल करना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर टैप करना पड़ेगा। इस पर हम यहाँ पर टैप करेंगे, तो जब इस पर हम टैप करेंगे तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन साफ साफ लिखा हुआ है कि वीडियो लॉन्गर देन 15 मिनट से ज़्यादा आपको वीडियो डालनी है, कस्टम थंबनेल लगानी है और लाइव स्ट्रीमिंग करनी है। इन सेटिंग को On करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, वेरीफाई योर फोन नंबर, अपने मोबाइल को वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, मोबाइल वेरीफाई करना पड़ेगा। इसके लिए अगर जब तक आप अपने मोबाइल वेरीफाई नहीं करोगे चैनल पे, तब तक आप जो है ये काम नहीं कर सकते हो। 15 मिनट से ज़्यादा लॉन्ग वीडियो नहीं डाल सकते हो, कस्टम थंबनेल नहीं लगा सकते हो, साथ में लाइव स्ट्रीमिंग जो करते हैं वो नहीं कर सकते हो। तो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोबाइल नंबर आपको वेरीफाई यहाँ पे करना है। मोबाइल नंबर वेरीफाई कैसे करना होता है, ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। यहाँ पर आपको जाकर कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आप बस टैप करना है। तो यहाँ पर जब आप यहाँ पर जो है मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन का ऑप्शन खुल जाएगा, उस पर आपको टिक करना है, मोबाइल नंबर आएगा, मोबाइल नंबर डाल करके ओटीपी आएगा और आपका यहाँ पर मोबाइल वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग आप यहाँ से इसको On कर लेना, मोबाइल वेरिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला सेटिंग ये था, ठीक है भाई। दूसरी सेटिंग है एडवांस फीचर, ये भी आप इसको भी On कर लेना। इसके लिए आपको इस पे जाना है और यहाँ पर मेरा इसलिए मोबाइल वेरिफिकेशन ऑन अभी नहीं खुला। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये मैंने नया चैनल बनाया और इस चैनल को अभी मैंने वेरीफाई नहीं किया ईमेल आईडी से, ठीक है। तो बस मुझे आपको अभी पहले समझाना है क्या क्या करना है। तो यहाँ पर जाके आपको मोबाइल On कर लेना, मोबाइल नंबर वाला ऑप्शन खुल जाएगा, बस टैप करना है, मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी आएगा, आपका मोबाइल वेरीफाई हो जाएगा और इस तरीके से ये टिक हो जाएगा इस पर, ठीक है। उसके बाद आपको एडवांस फीचर है, इसे भी On कर लेना। इसको On करने के लिए इस पर आपको मैं एक बार टैप करके दिखाता हूँ। जब हम इस पर On करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक्सपेंड योर, ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप यहाँ पर कर सकते हो। देखो कितनी सारी चीज़ें हैं, ये तभी कर सकते हो जब इस फीचर को On करोगे, इस सेटिंग को On करोगे। तो ये सेटिंग भी आप कर लेना। वीडियो वेरिफिकेशन कॉल होता है, वो आपको यहाँ पर ये On हो जाएगा, एक्सेस द फीचर, इस पर आपको टैप करना है। उसके बाद वीडियो वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपको लेना है, सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपके ईमेल पे एक लिंक भेजी जाएगी जिस ईमेल से आपने यहाँ पर YouTube चैनल बनाया होगा, उस पर आपको जाना है, क्लिक करना है, एक वीडियो कॉल आएगा, उसे बस वेरीफाई करना है, अपना चेहरा दिखाना है और वेरीफाई करना है, आपका ये भी जो है टिक हो जाएगा, ग्रीन टिक हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप जरूर कर लेना फ्रेंड्स। ये करने के बाद अगली सेटिंग की हम बात करते हैं। चलिए ये सेटिंग तो कंप्लीट हो गया, अब अगली सेटिंग की बात करते हैं। अगली सेटिंग जो है यहाँ पर एडवांस सेटिंग, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये करना बहुत जरूरी है, बहुत सारे लोग नहीं करते हैं। तो देखिए सबसे पहला ये है, do you want to see your channel. यहाँ पर मैं एक बार थोड़ा सा इसको इधर कर देता हूँ और छोटा कर देता हूँ। तो यहाँ पर लिखा है कि do you want to set your channel as made for kids. बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है ये गलती करते हुए, जो उनका चैनल बड़ों के लिए होता है, कंटेंट जो उनका होता है वो बड़ों लोगों के लिए होता है, और वो यहाँ पर ये टिक कर देते हैं जो किड्स के लिए है। देखिए किड्स के लिए अगर आप वीडियो बना रहे हो तो, तो ठीक है, ये आप टिक कर दो yes this channel made for kids, I always upload content that's made for kids, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, या आप पढ़ सकते हो। तो अगर आप ऑलवेज वीडियो किड्स के लिए अपलोड कर रहे हो तो यहाँ पर आप कर सकते हो, और उसमें कमेंट्स हमेशा ऑफ मिलेगा। किड्स वाले सेक्शन On करोगे तो उसमें कमेंट नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आप कोई ऐसा कंटेंट बना रहे हो जो बच्चों के लिए नहीं, बड़ों के लिए, 18 साल, 17 साल, 15 साल, उसको 20, 22, 25, ये इन लोगों के लिए बना रहे हो, बहुत सारे लोग देखे, बच्चों के लिए नहीं बना रहे हो, तो आपको यहाँ पर नो करना पड़ेगा। No it's this channel not made for kid, I never upload content that made for kid. इस पर आपको नो करके यहाँ पर आपको शेप पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जब भी आप कोई भी कंटेंट अपलोड करोगे तो उस पर कोई कमेंट्स कर पाएगा, जिस तरीके से देख सकते हो कि यहाँ पर कमेंट्स कर पाएगा, लाइक कर पाएगा, तो ये सब कुछ कर पाएगा, और ये सिर्फ बड़ों को दिखाया जाएगा, बच्चों को नहीं, बड़ों को भी दिखाया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको नो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आप सेटिंग क्या करोगे, नो पे टैप करोगे और यहाँ से क्या करोगे, सेव पे क्लिक कर दोगे, तो आपका ये सेटिंग सेव हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये सेटिंग जरूर On कर लेना। उसके बाद चलेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन में, तो यहाँ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन है कंट्री रेसिडेंस, किस देश में आप रहते हो, वो आपका चैनल किस देश में बना है, वो जो मेंशन करना ये सेटिंग में बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप इंडिया के हो तो इंडिया सेलेक्ट करोगे, नेपाल के हो तो नेपाल, बांग्लादेश के हो तो बांग्लादेश, जहाँ के भी हो, पाकिस्तान तो पाकिस्तान। तो यहाँ पर आप इंडिया अपना सेलेक्ट कर लेना, यहाँ पर क्लिक करना और यहाँ पर आपका जो है कंट्री आ जाएगी। इंडिया आपको सिलेक्ट कर लेना। देखिए यहाँ पर कंट्री आ गई, आपको यहाँ पर जाना है और यहाँ पर हमारा जो है यहाँ पर इंडिया है, इंडिया यहाँ हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद देखिए ये है कीवर्ड्स, यहाँ पर enter comma separate value, keywords डालना बहुत जरूरी है। कीवर्ड्स कौन सा डालेंगे, देखिए कीवर्ड्स यहाँ पर जो यूज किया जाता है वो अपना चैनल का नाम, जैसे आपने अभी नया चैनल बनाया है तो वो सर्च में नहीं जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं बनाता हूँ Bn Tech सर्च करोगे आप या फिर अर्निंग गली, तो सर्च हो जाएगी, पहला नंबर पर मेरा चैनल दिख जाएगा। लेकिन अगर आपने कोई नया चैनल बनाया है या कॉमन ऐसा नाम है जो कि बहुत सारे चैनल का है तो वो सर्च में नहीं आएगा। उसे सर्च में लाने के लिए आपको यहाँ पर कीवर्ड्स डालना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए मैं फॉर एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं ये Bn Tech डालना है, यहाँ पे मैं क्या करूँगा बी एन और टेक इस तरीके से डालूंगा, फिर यहाँ पे कॉमा लगा दूंगा, ठीक है। कॉमा हम लगाएंगे और यहाँ पर एंटर करेंगे। या मान लीजिए फिर एक ऐसे डाल देंगे Bn Tech, ठीक है। चैनल का अपना नाम लिख देंगे, बड़ा कैपिटल में छोटा में स्पेस करके सब कुछ स्पेस डाल करके चार पांच तरीके से नाम अपना भर देंगे चैनल का। और साथ में जिस टॉपिक पर हम वीडियो बना रहे हैं वो टॉपिक भी चाहो तो आप यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है, जिस टॉपिक पर आप कंटेंट डालने वाले हो, ठीक है। तो ये आप कर लेना और जब ये कर लोगे तो यहाँ पर सेव का ऑप्शन देखिए खुल जाएगा, यहाँ पे सेव जरूर कर लेना। सेव नहीं करोगे तो ये कुछ भी सेटिंग ऑन नहीं होगा, जैसा पहले था वो ऐसा ही रहेगा। तो सेव मेक श्योर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक नहीं किया है भाई एक लाइक कर दीजिए। अब दोस्तों बात रही अगली सेटिंग की, जो अगली कौन सी सेटिंग है और कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। देखिए अगली सेटिंग है अपलोड डिफॉल्ट्स। अपलोड डिफॉल्ट्स पर हम टैप करते हैं तो यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन में टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है और विजिबिलिटी है, किसको दिखेगा, टैग्स है। ये चाह इसको आप भी छोड़ दो, जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो उस टाइम इसको यूज किया जाता है। तो ये सेटिंग आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। ये सेटिंग छोड़ देना है। एडवांस सेटिंग का एक आपको ऑप्शन दिखेगा, इसमें भी इस पर आपको टैप करना है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो देखिए एडवांस सेटिंग पर हम यहाँ पर टैप करते हैं, क्लिक करते हैं और जब एडवांस सेटिंग पर टैप करेंगे तो देखिए ये सारे ऑप्शंस खुलेंगे। यहाँ पर दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो आपका स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस यही रहेगा, इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। दूसरा यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है और ये कैटेगरी, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोग नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं, भैया चैनल बन गया हो गया खत्म। भाई ये तो मेंशन करो, चैनल यूट्यूब को तो बताओ जो आपका चैनल बेसिकली है क्या, किस टॉपिक पे वीडियो बनाओगे, किस कैटेगरी में वीडियो बनाओगे, तभी तो वो उस कैटेगरी के लोगों को जब सर्च करेंगे तो वो आपके वीडियो को दिखाएगा। आपके हज़ार सब्सक्राइबर, चार हज़ार घंटे कंप्लीट होंगे, वीडियो पे व्यूज आएगा, तभी आप अर्निंग कर पाओगे, घर बैठे पैसे कमा पाओगे हजारों लाखों रुपए। देखिए ऐसे कैसे होता है, यहाँ पर कैटेगरी पे आपने टैप करना है। दोस्तों वीडियो बनाने से पहले आपको पता होता है जो आप किस कंटेंट पे काम करने वाले हो, किस कैटेगरी में वीडियो बनाने वाले हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं किसी टेक्नोलॉजी वीडियो बना रहा हूं तो क्या डालूंगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में वीडियो को अपलोड करूंगा। जैसे कि मैं ये वीडियो बना रहा हूं, इस वीडियो को मैं अपलोड करूंगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, ठीक है। कोई ब्लॉग बनाता है घर से बाहर जाके, आप समझते हो ब्लॉग बनाता है तो वो क्या किस में डालेगा, पीपल एंड ब्लॉग्स में, ये इसमें डालेगा, ठीक है। कोई एजुकेशन पढ़ा रहा है, एजुकेशन वीडियो बना रहा है तो क्या एजुकेशन में, कोई कॉमेडी कर रहा है तो कॉमेडी में डालेगा, ठीक है। कोई एंटरटेनमेंट, कोई डांसिंग कुछ चल रहा है तो उसमें जो है आपका सिंगिंग कर रहा है तो वो एंटरटेनमेंट में डालेगा, ठीक है। कोई गेमिंग कर रहा है, ठीक है, तो गेमिंग सेक्शन में डालेगा। तो कोई म्यूजिक है तो म्यूजिक में, ठीक है। कोई न्यूज व्यूज दे रहा है तो न्यूज से डालेगा इसमें, ठीक है। तो स्पोर्ट्स पे बना रहा है तो स्पोर्ट्स का डालेगा, कोई ट्रैवल, तो इस तरीके से जो है बहुत सारी कैटेगरी है। जिस कैटेगरी में आप डिफाइन करते हो अपने आप को, जिस कैटेगरी में आप वीडियो बना रहे हो, जिस कैटेगरी में आपको कंटेंट डालना है, वो कंटेंट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूर करना, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देख लेना। अगर आपको ये नहीं पता जो भाई मेरा ये वीडियो है किस कंटेंट में डालेंगे तो भैया कमेंट्स कर देना, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इंस्टाग्राम का पूछ लेना, वहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। ये भी बता दूंगा भाई हज़ार सब्सक्राइबर कैसे मिल जाएंगे दो तीन चार पाँच दिन एक हफ्ते में।
ये भी एक तरीका है, वो बता दूंगा, वहाँ पे आप जाकर पूछ लेना मेरे से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज की बात रही, तो अगर आप इंडिया से बनाते हो और हिंदी लैंग्वेज बनाते हो, जैसे कि मैं हिंदी में बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर लैंग्वेज सेट कर लूँगा, भाई मैं तो हिंदी लैंग्वेज बनाता हूँ, ठीक है। आप भी अपना लैंग्वेज सेट कर सकते हो। अगर कोई लोकल लैंग्वेज में इंडिया में बना रहा है तो वो लोकल लैंग्वेज सेट कर लेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए जाओगे आप तो हिंदी एच में चले जाना और एच में जाके आप यहाँ पर कर लेना सेटिंग हिंदी, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर हिंदी हो जाएगा, यहाँ पर हिंदी आपको मिल जाएगा, हिंदी पर जस्ट आप क्लिक कर दो, यहाँ पे हिंदी आ जाएगा। तो इस तरीके से ये हो गया। और फिर इसके बाद आपको सेव के ऑप्शन पर जरूर टैप करना है। सेव के ऑप्शन पर अगर आप टैप नहीं करोगे तो कुछ भी सेटिंग नहीं होगा, मेक श्योर सेव करना है, ठीक है। और ये कैप्शन जो लिखा हुआ है इसको आप नहीं रखना है, इसको कुछ नहीं डालना है, ठीक है। को आपको एक सेटिंग ये करनी है। कितनी सारी सेटिंग मैंने आपको बता दी, तो अभी जाने वाली बात नहीं है भाई, अभी जाओ मत, अभी और भी सेटिंग बची हुई है। पूरी सेटिंग देख के जाओ, चैनल को बिल्कुल सेट करो इस सेटिंग से, इस माध्यम से वीडियो डालो, 100% Views आएगा। मेहनत करो, लाखों रुपए अर्निंग करोगे। मेरी अर्निंग देखना चाहते हो थोड़ा बहुत तो ये आप देख लो, यहाँ पर एक महीने की 28 दिन की अर्निंग दिखा रहा हूँ, 1900 कुछ डॉलर है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे इंटू 80 से या 82 से तो देख लो कितने पैसे हो जाते हैं, ठीक है। तो भैया आप भी कमा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ अगला सेटिंग जो है यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग सब थी। ये तीन सेटिंग मैंने आपको बता दी, परमिशंस का है और यहाँ पे कम्युनिटी का है। परमिशंस के लिए कुछ नहीं है, आप ऑनर हो, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। और कम्युनिटी पे हम अगर टैप करते हैं, कम्युनिटी पे जाके आप जो है डिफॉल्ट पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है ये इसका आ जाएगा, जो आप अलाउ ऑल कमेंट्स कर रहे हो या होल्ड कर रहे हो, तो ये आप पहले और दूसरे में से कोई भी आप टिक करके रख सकते हो, ठीक है। कोई दिक्कत वाली नहीं है, डिसेबल मत करना कमेंट्स, ठीक है। और एग्रीमेंट्स पे जाएंगे तो यहाँ भी कुछ नहीं है। तो मेन जो सेटिंग थी वो यहाँ पे यही थी जो मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। एक सेटिंग ये थी, और भी अभी एक दो सेटिंग रह गई जो कि जानना बहुत जरूरी है। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग देखते होंगे मेरे इस चैनल में जाओ और इस चैनल में आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर ऊपर अबाउट के सेक्शन में बहुत सारी चीज़ें लिखा हुआ है, ठीक है। ये कैसे लिखते हैं, और यहाँ पर आप लिंक भी ऐड कर सकते हो और सोशल मीडिया का। बहुत सारे लोगों को आप देखते होंगे जो अबाउट में जाओगे तो नीचे वो टेलीग्राम का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक का लिंक डाल देते हैं। कैसे डालते हैं तो ये भी एक बार मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ से भी आप सेट कर सकते हो। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहीं पे थ्री डॉट का ये जो एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ, यहाँ पर आपको टिक करना है, कस्टमाइजेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जब हम कस्टमाइजेशन पर क्लिक करेंगे तो देखिए दो सेटिंग और है जो कि आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट कर लेनी है। आपके हज़ार सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी हो जाए, कंप्लीट हो जाए, वो कैसे होगा हज़ार सब्सक्राइबर। तो देखिए गाइस, यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताता हूँ, जैसे कि मान लीजिए लिखा है चैनल ट्रेलर। अब ट्रेलर क्या होता है, for people who have not subscribe, जिन लोगों ने आपको सब्सक्राइब नहीं किया है वो डायरेक्ट आपके चैनल पर जाएगा तो एक उनको वीडियो देखने को मिलती है। जैसे वो चैनल पर जाता है तो उनको वीडियो मिलती है। देख सकते हो कि मेरा ये कोई भी चैनल आएगा तो वो इसको ये वीडियो देखने को मिलेगी। और एक होता है feature video for returning subscriber, जिन्होंने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है वो दोबारा आपके चैनल पे आते हैं तो उनको दूसरी वीडियो देखने को मिलेगी, तो वो वीडियो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो, ठीक है। कैसे ऐड कर सकते हो, यहाँ पर आप ऐड पे क्लिक करोगे और यहाँ पर एक एक वीडियो अपलोड कर दोगे, ठीक है। सिंपल है, तो ये जरूर कर लेना जिससे कि सब्सक्राइबर इंक्रीज होता है, सब्सक्राइबर चैनल पे आता है, चैनल ग्रो होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सेटिंग जरूर कर लेना।
उसके बाद देख सकते हो ये सेटिंग करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पर है बेसिक इन्फॉर्मेशन, ब्रांडिंग का भी बताता हूँ। जो ब्रांडिंग है, जैसे कि आप यहाँ पर लोगो लगा सकते हो, यहाँ पर आप बैनर लगा सकते हो, बैनर अपलोड कर सकते हो चैनल का। इस तरीके से जैसे मेरा लोगो और बैनर है आप देख सकते हो, इस तरीके से आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से लोगो बैनर आप भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। अब यहाँ पर एक सेटिंग और है जो कि बेसिक इन्फॉर्मेशन पर जब आप टैप करोगे कस्टमाइजेशन में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बताता हूँ, सारे इंपॉर्टेंट है वैसे। अगर अपने चैनल का नाम कभी चेंज करना है तो यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो, लेकिन ये चौदह दिन में सिर्फ दो बार ही चैनल का नाम चेंज कर सकते हो। तो ये तो रही चैनल का नाम चेंज करने के लिए, हैंडल आ ही गया। डिस्क्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में जो मैंने आपको बोला जो अबाउट सेक्शन में देखिए इस तरीके से जैसे मैंने आपको बताया था, जो अबाउट सेक्शन में आप जाओगे तो अबाउट सेक्शन में ये सारा लिखा हुआ है, ये डिस्क्रिप्शन होता है। इस डिस्क्रिप्शन में आपको टाइप कर देना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो कि हाई I am blogger या कुछ भी आप लोग को लिखना है, जैसे कि मान लीजिए जो भी लिखना है, तो इस तरीके से जो है आपको डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल आईडी जो भी लिखना है वो लिख सकते हो, और जो लिखोगे वो सारे अबाउट सेक्शन में आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप अपने चैनल पर अबाउट सेक्शन में नीचे जो लिंक होता है लिंक कर सकते हो इंस्टाग्राम को, फेसबुक को। वो कैसे लिंक होगा देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ चैनल यूआरएल, ये तो आपका यूट्यूब का है, लिंक्स लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड लिंक, यहाँ से आप कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपके जो यूट्यूब पे सब्सक्राइबर आएंगे, कोई भी आएगा, उसको अगर आप अपने इंस्टाग्राम पे लाना चाहते हो, जो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, टेलीग्राम पे कर लो, फेसबुक पेज पे कर लो, तो भी ला सकते हो। यहाँ पर ऐड लिंक पे क्लिक करो और ऐड लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नाम लिखना है, किस पे करवाना है और उसका लिंक यहाँ पे डालना है, यूआरएल डालना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दिया फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम और यहाँ पर क्या कर दिया, चैनल का यूआरएल डाल दिया, तो यहाँ पर हमारा इंस्टाग्राम का लोगो के साथ इंस्टाग्राम लिंक हो जाएगा। कोई भी क्लिक करेगा तो डायरेक्ट हमारे इंस्टाग्राम पे चला जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर ये कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए जितने लिंक्स ऐड करना चाहो तो आप यहाँ पर जो है टॉप फाइव लिंक्स ऐड कर सकते हो, एटलीस्ट पांच लिंक्स आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, इंस्टा का, टेलीग्राम का, फेसबुक पेज का, जो भी आपको करना है, लिंक्डइन का, जो भी करना है आप कर सकते हो। तो पांच यहाँ पर ऐड कर सकते हो। साथ में अपना ईमेल इन्फॉर्मेशन, ईमेल एड्रेस भी दे सकते हो जहाँ पर लोग आपको संपर्क कर सके, और आपको डिस्क्रिप्शन में भी ईमेल देना चाहिए प्रमोशंस वीडियो के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आप कर सकते हो। और ये सी चीज़ करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर सब कुछ करने के बाद जो भी आप करोगे उसके बाद चेंजिंग करने के बाद यहाँ पर पब्लिश का ऑप्शन है, आपको पब्लिक जरूर करना है। जब तक आप पब्लिश नहीं करोगे ये सेटिंग चेंज नहीं होगा, ठीक है। और पब्लिश करने के बाद व्यू चैनल पे क्लिक करके आप अपना चैनल देख सकते हो, ठीक है। जो हमने सेटिंग कर लिया इस तरीके से हमारा चैनल है। तो भाई ये जरूर कर लेना। तो ये जितने भी सेटिंग थी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। अगर आप एक यूट्यूबर हो, अपने चैनल से पैसे कमाना चाहते हो, ग्रो करना चाहते हो, तो ये सेटिंग आठ दस जो भी मैंने बताई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूर कर लेना। एक सेटिंग और है वो भी बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए हम चलेंगे नीचे सेटिंग पे, और सेटिंग में जाने के बाद आपका होता है यहाँ पर करेंसी। आपको यहाँ पर अगर यूएस डॉलर में पैसे देखना है, जो भैया मुझे यूएस डॉलर में पैसे देखना है जब अर्निंग होगी, तो आप इसको यूएस डॉलर कर सकते हो। अगर आपको पैसे रुपीज में देखना है तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। करेंसी में जाके आप यहाँ पर देखिए इंडियन रुपीज I N R चले जाओ तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंडियन रुपीज। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ अगर आप ये सिलेक्ट कर लोगे इंडियन रुपीज तो आपका सेटिंग इंडियन रुपीज में हो जाएगा। जब आपकी अर्निंग होगी तो आपको वो पैसे में शो करेगा, जो 2000 3000 ऐसे, जैसे कि मेरा डॉलर में शो हो रहा है तो वो आपको पैसे में शो करने लगेगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये आप सेटिंग एक और कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी, जो ये 8 से 10 सेटिंग कितनी इंपॉर्टेंट है एक यूट्यूबर के लिए, जो सभी करके जितने भी सक्सेसफुल यूट्यूबर हैं, आप भी ये सेटिंग अभी तक आपने नहीं किया है, आपको जानकारी नहीं थी, तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो से क्लियर हो गई होगी। आप जरूर ये सेटिंग कर लीजिए आज का आज। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी टॉपिक पे। आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट्स कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।